Hello friends, welcome back to study with Tiwari channel. तो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम जो हमारा फोर्थ जो पद है सूरदास का, उसके बारे में हम फुल डिटेल से पढ़ेंगे। तो बच्चों, मैं इस व्याख्या को स्टार्ट करने से पहले आपको चार पंक्तियाँ सुनाना चाहती हूँ। आज मेरे मन में है कि मैं आपके लिए कुछ बोलूँ जिससे आपको मन जोश से भर जाए, फिर आप अच्छे से क्लास को देख सकें। तो आपको लगता होगा कि जो जैसे ये पेपर आता है, इसके नाम पर हम डर जाएंगे, कि हम डर जाएंगे, मर जाएंगे, कैसा पेपर होगा, क्या होगा। तो इसी के बारे में आपके लिए दो पंक्तियाँ सुनाना चाहती हूँ। मत समझना, अब आप पेपर से बोलना इस बात को, मत समझना कि हम तुमसे डर जाएंगे, मत समझना कि अब तुमसे डर जाएंगे, अब की सारी हदों से गुजर जाएंगे। मत समझना कि हम तुमसे डर जाएंगे, अब की सारी हदों से गुजर जाएंगे। मौत के नाम का खौफ देता है तू। मौत, बहुत से बच्चे होते हैं जो जैसे कि पेपर हमारा ख़राब हो गया उसके डिमोटिवेट हो जाते हैं, तो वो मौत की ओर अपना कदम बढ़ा लेते हैं। उन्हीं व्यक्तियों के लिए मैं दो पंक्ति बोलना चाहूँगी। मौत के नाम का खौफ देता है तू, मौत जिस रोज आएगी मर जाएंगे। मौत के नाम का खौफ देता है तू, मौत जिस रोज आएगी मर जाएंगे। तो बच्चों, मौत तो जिस जिस दिन आएगी उस दिन हमें मरना ही है, लेकिन मरने से पहले कुछ हम ऐसा काम कर जाएं जिससे हमें लोग याद रखें। आपने सो भले ही ज़िंदगी थोड़े दिनों के लिए हो, लेकिन ज़िंदगी ऐसी होनी चाहिए कि लोग पीछे से हमारी बड़ाई करें, हमें याद करें बार बार किसी बात को लेकर के। ऐसा काम करना चाहिए हमें। तो I hope आपको अच्छा लगी होंगी ये दो पंक्तियाँ। तो आप कमेंट बॉक्स में बताना कैसी लगी आपको ये पंक्तियाँ। तो बच्चों, हम देखते हैं इसमें। तो पहले मैं आपको बताना चाहूँगी इसमें आप प्रसंग के बारे में क्या लिखोगे। प्रस्तुत पद भक्त कवि सूरदास द्वारा रचित सूरसागर के भ्रमर गीत प्रसंग से अवतरित है। यहाँ गोपियाँ श्री कृष्ण के प्रति अपने विराग जनित रोष को व्यक्त करती हुई कहती हैं कि श्री कृष्ण ने अब प्रेम के बदले राजनीति सीख ली है और उसी का प्रयोग योग संदेश देखकर देखकर कर रहे हैं। तो इसमें देखते हैं योग संदेश के बारे में क्या कहती हैं गोपियाँ।
हरि है राजनीति पढ़ आए, समझो बात कहत मधुकर के समाचार सब समाचार सब पाए। तो मैं आपको पहले कठिन शब्द बता देती हूँ। हरि का मीन होगा इसमें श्री कृष्ण, पढ़ी आए का होगा सीख आए, मधुकर का है भ्रमर। भ्रमर यहाँ पर पर वैसे प्रयोग किसके लिए हुआ है? यहाँ पर, यहाँ उद्धव के लिए। किसके लिए बच्चों? उद्धव के लिए। तो ये हो गए इसके कठिन शब्द। तो हम देखते हैं इसकी व्याख्या। गोपियां कहती हैं कि हरि है राजनीति पढ़ाई, हरि श्री कृष्ण के लिए ना कि उद्धव के लिए, कि श्री कृष्ण ने राजनीति पढ़ ली है। समझो बात कहत मधुकर के समाचार सब पाए। अरे उधो, अरे उद्धवो, हम तो तुम्हारी बात कहते ही समझ गए थे। समझो बात कहत मधुकर कि हम तो समझू माने समझ गए थे बात, जब तुम तुम्हारी बात को कह रहे थे उद्धव, हे उद्धव, तभी हम समझ गए थे। क्या समाचार सब आए कि हमें कि कुछ दाल में तो कुछ काला है, हम कृष्ण के समाचार को जान गई थी। समाचार सब पाए। जैसे ही उद्धव का रथ आते हुए देखा गोपियों ने तो वो समझ गई थी कि श्री कृष्ण ने उनके लिए कुछ प्रेम संदेश भेजा है, लेकिन उन्होंने जो सोचा था उसके बिल्कुल विपरीत था। क्या था? विपरीत हुआ। आगे क्या कहती हैं? एक अति चतुर होते पहले ही अब गुरु ग्रंथ पठाई। अब इसमें होते का होगा थे, होते का क्या होगा बच्चों? थे। और पठाए का मतलब है पढ़ाए, पठ पढ़ाए मतलब पढ़ना, नॉर्मल है ये तो अर्थ इसका। आगे कहती हैं गोपियां, हमें कृष्ण की छल भरी राजनीति समझ गई थी। एक अति चतुर होते पहले थे कि एक तो कृष्ण पहले से ही बहुत चतुर थे, होते माने थे पहले से ही। अब गुरु ग्रंथ पठाए, अब उन्होंने राजनीति के ग्रंथ भी पढ़ लिए हैं, गुरुओं के जो ग्रंथ है राजनीति के ग्रंथ पढ़ लिए हैं। आगे कहती हैं, बड़ी बुद्धि जाने जो उनकी जोग संदेश पठाए। आगे कहती हैं गोपियां, क्या कहती हैं बच्चों कि वे बुद्धि का बहुत बड़ा समझते हैं, बड़ी बुद्धि, बुद्धि को क्या समझते हैं? बहुत बड़ा। जानी जो उनकी, जानी जो उनकी कि इसी कारण उन्होंने योग संदेश पठाए कि श्री कृष्ण हैं वो अपनी बुद्धि को जानी जो उनकी कि बहुत बड़ा समझते हैं, इसी बात को जान करके योग संदेश पठाए। उन्होंने उद्धव को भेज करके हमारे लिए योग संदेश भेजे हैं। योग संदेश भेजकर कितनी समझदारी की है।
उधो भले लोग आगे के परहित डोलत धाये। तो इसमें बताया गया है परहित का मतलब है बच्चों परोपकार या दूसरों की भलाई करने वाला। और हित डोलत जाए, डोलत धाये का मतलब है दौड़ते दौड़ते। और आगे का मतलब हुआ इसमें पहले के पहले के लोग मतलब पूर्वज, पूर्वजों के लिए प्रयुक्त हुआ है यहाँ पर। तो गोपियाँ कहती हैं, गोपियाँ क्या कहती हैं बच्चों? ऊधो भले लोग आगे के, कि जो पहले के लोग थे, जो हमारे पूर्वज थे, पहले के लोग कैसे थे? परहित डोलत जाए, कि परोपकारी थे जो परहित मतलब दूसरे लोगों के लिए, लोक हित के लिए इधर उधर दौड़े दौड़े फिरते थे। डोलत धाये दौड़े दौड़े फिरते थे दूसरों के हेल्प के लिए, परोपकार के लिए। आगे कहती हैं गोपियां, अब अपने मन फेर पाई है चलत जो हुते चुराए। फेर पाई का मतलब है फिर से पा लेंगी, फिर से पा लेंगी, फेर पाई। तो गोपियां आगे क्या कहती हैं उद्धव से, वो उससे उद्धव को फटकार लगा रही हैं, एक तरह से उसकी उल्हाना कर रही हैं। क्या कहती हैं? परंतु अब ना तो हमें तुम पर विश्वास है ना कृष्ण पर, चलो कम से कम ये अब हमें हमारा मन तो वापस मिल जाएगा। चलत जो होते चुराए, कि हमारा जो मन है, मन फेर पाइए कि अब अपने मन, मतलब गोपियां कह रही कम से कम अब हमारा जो मन है वो वापस तो मिल जाएगा। कैसे वापस आपको समझ नहीं आएगा। चलत जो होते चुराए, जिसे कृष्ण यहाँ से जाते समय, जब मथुरा जा रहे थे वृंदावन से, तो यहाँ से जाते समय चुरा ले गए थे। अब कम से कम हमारा जो मन है वो हमारे पास तो रहेगा, वापस तो मिल जाएगा। अब अपने मन हो गया है, ते क्यों अनीति करे आपन, जे और अनीति छुड़ाए। आगे परंतु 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 हमें ये समझ नहीं आता, वे उद्धव से कह रही है कि हमें ये समझ क्यों नहीं आ रहा क्या कि जो कृष्ण ते क्यों अनीति करे आपुन, जे और अनीति छुड़ाए, कि जो श्री कृष्ण औरों की अनीति छुड़ाते थे, पीछे से अर्थ होगा, अर्थ होगा इसमें, जो कृष्ण औरों को अन्याय से बचाते थे, दूसरों को अनीति करते हुए बचाते थे, ते क्यों अनीति करे आपुन, आपुन माने स्वयं, वे स्वयं हम पर अन्याय क्यों कर रहे हैं।
राज धर्म राज धर्म तो यह सूर जो प्रजा ना जाई सताए। राजधर्म तो यह कहता है, हे सूरवीर, कि प्रजा की सताए, प्रजा है, राजा कभी भी प्रजा को ना सताए। अतः कृष्ण को चाहिए कि भी अपना योग संदेश वापस लें और अपने हम, हमें अपने दर्शन दें। कि राजा का धर्म क्या होता है? अपनी प्रजा की सेवा करना, अपने दायित्वों का निर्वाह करना, जिससे कि जो प्रजा है वो दुखी नहीं हो। उसी प्रकार से गोपियां करेंगे, श्री कृष्ण यहाँ आए मथुरा से और हमसे, हमारे लिए, हमसे प्रेम करें, हमारे लिए हमें क्या दें, दर्शन दें। तो ये था इसका अर्थ, व्याख्या। विशेष में आप नॉर्मली लिख सकते हो, इस पद में गोपियों की वाक चातुर्यता का वर्णन किया गया है। गोपियों के माध्यम से राजधर्म पर क्या डाला गया, प्रकाश डाला गया है और सरल साहित्यिक ब्रजभाषा का प्रयोग किया गया है। तो मैं आशा करती हूँ आपको ये चारों पद सूरदास के अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और बीच बीच में बच्चों आप वीडियो को शेयर भी कर दिया करें। Bye bye, take care.